chattishgarh सरकार जहां अच्छी शिक्षा, अच्छा स्वास्थ्य सहित रोजगार पर कई अहम फैसले ले रही है, वहीं बलौदाबाजार जिले के कसडोल सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के चिकित्सा पर मरीज सहित मरीज के परिजन सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को लेकर आलोचना करते नहीं थकते हैं। बात कर रहे हैं हम चिचपौल निवासी पुरुषोत्तम यादव की, जिनकी एक सामान्य दुर्घटना हुई, जिसके प्राथमिकी उपचार यूपी के इलाहाबाद में हुआ, जिसके उपरांत कसडोल सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र मरीज को लाया गया। काफी मशक्कत के बाद परिजनों को देखने के लिए स्वास्थ्य अमला सुध लेने आया और सलाह एक्सरे की दिया गया। घंटों इंतजार करने के बाद मरीज एक्सरे मशीन के पास पहुंचे, जहां तैनात लेडीज नर्स मोबाइल में व्यस्त थी। मरीज के अंदर आते ही नर्स ने पूरे रौब में मरीज के परिजनों को फटकार लगाते हुए बाहर का रास्ता दिखा दिया, लाइट गुल का हवाला कर दिया। जैसे तैसे डॉक्टरों की टीम ने मरीज को इलाज का आश्वासन दिया, लेकिन शाम को 8 बजे तक एक्सरे होने का इंतजार परिजनों को करना पड़ा।
देखिए, जो मरीज है वो लगभग 11 साढ़े 11 बजे हमारे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में आया। परिजन का कहना था कि ट्रेन से गिरा था और बाहर आउट ऑफ chattishgarh वो भर्ती था हॉस्पिटल में। उस हॉस्पिटल में उनका एक्सरे नहीं हुआ। मरीज को यहाँ लाया गया, वो ओपीडी पर्ची काटे और उसके बाद मरीज को भर्ती किया गया। एक्सरे आज लाइट नहीं बंद होने के कारण, एक फेस बंद होने के कारण एक्सरे मशीन नहीं चल रही है। मरीज के परिजन को बलौदाबाजार जिला अस्पताल रेफर की सलाह दिया गया। ये आपसे मुझे जानकारी हुआ है, मैं देखता हूँ और जो भी हो उसके ऊपर जांच करके कार्रवाई करूँ। देखिए, जो मरीज।
मोर लीला नाम है और हमन ओला लाए रहे मैं इलाज करे बर। और जब पत्रकार मन आए रही से उस समय डॉक्टर आए रही से और बाद में हमला पूछे भी नहीं अभी तक, और बार बार हमन चक्कर लगाए ओकर और लाइट नहीं है ऐसे करके बोले रही से, तो अभी तक डॉक्टर हमारे पास आए नहीं है। अभी तक हमारे लिए कुछ भी।
मेरा नाम पुरुषोत्तम यादव है। मैं इस अप्सरा के लिए आ रहा हूँ, नहीं हो पाया। 10-11 बजे के बाद ऐसे तो सड़क के लिए गए थे, वहाँ ले जाओ ऐसे करके, तो लाइट गोल है ऐसे करके। मेरा नाम पुरुषोत्तम यादव है।
इस पर तमाम जानकारी के लिए बलौदाबाजार से बीपीए मनोज मिश्रा हमारे साथ फोन लाइन पर है। मनोज, अस्पताल के नर्स द्वारा परिजनों से दुर्व्यवहार किया गया, मरीजों के परिजनों से दुर्व्यवहार किया गया, क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में? मनोज
मैं मौके पर उपलब्ध था, मरीजों के परिजनों से कोई दुर्व्यवहार नहीं किया गया था। लाइट गोल था जिसकी जानकारी उनके द्वारा दी गई थी कि लाइट आने के बाद जो है एक्सरे चालू हो जाएगा।
जी,
और चूंकि एक्सरे रूम में बाकी लोगों का जो प्रवेश रहता है वो निषेध रहता है, एक्सरे की वजह से लोगों को नुकसान हो सकता है इसके लिए, तो उनके द्वारा लोगों को ये कहा जा रहा था कि लाइट गोल है, सभी लोग एक्सरे रूम में।
लेकिन मनोज जी, लेकिन परिजन तो पूरी तरीके से सीधे तौर पर आरोप लगा रहे हैं कि नर्स ने उनके साथ बदतमीजी की और कह रही कि लाइट गुल हो चुकी है, उनको बाहर का रास्ता दिखा रही है।
हाँ।
अस्पताल में ऐसा व्यवहार क्या उचित है?
मनोज
नहीं, बाहर का रास्ता नहीं दिखाया। उन्होंने ये कहा था कि लाइट के आते तक एक्सरे नहीं हो पाएगा, आप लोग बाहर में वेट कीजिए। एक्सरे रूम में किसी को ठहरने का अनुमति नहीं रहता, तो उन्होंने ये कहा था कि आप बाहर में वेट कीजिए, लाइट आते साथ आपका एक्सरे किया जाएगा।
जी,
जी जी।
बहुत बहुत धन्यवाद मनोज आपका इन तमाम जानकारियों के लिए।